यास पंजाबी ते पंजाब बोलता वेखरे दर्शकाना बहुत बहुत सुआगे तैजी मेहा कुलविंदर सिंग ते पंजाब बोलता देवेच आज गल करांगे देश दी अधी अबादी दी यानि की कुडियां दी तरहसल निर्भया केस देवेच एक वड़ा फैसला आया व साद़े समाज देवेच ताब चारा देवेच और बीचिदी तैज दी एखास्या ग哥s हाया उत्ते जो स्वा यानि पंजाश के रख्या एंगे कि घुल कोडियां सुरक्यत हो जानगी यां एसे असरी अज नौचवानचे माजूभाद करांगे एलगे ढोवेच ब नाका यह दो एक तरह से सही है बाड वही है कि बहुत लेट लिया अगर थोड़ा पहले लेते लेक्ट अगर कृमिनल करीज में केसrick का कॉई हो रहे है तो वह उसी टाइम एक्शिन लेते हैं हमारी सेट है कुर्स dogmaendra बाटा तो यह है कि एक्शन लो थोड़ा जल्दी लो और थोड़ा और स्टिक लो एक यह भी है कि चलो डिसीजन तो ले लिया फांसी का बट मुझे नहीं लगता कि इसे रेप के से इस पर जादा इफेक्ट पड़ेगा लड़कों को समझाना चाहिए लोग मतलब लड़कों को रोकते हैं कि शाम को 6 बजे के बाद 7 बजे तक बाद बाहर नहीं जाना अगर लड़की फ्रेंट के साथ गूम रही है तो उसे 100 कॉल आएंगे घर से कि तुम कहां हो तुम क्यों नहीं आई क्यों है मैं यह नहीं कहती कि पेरेंट्स गलत हैं लड़कीों को रोक रहे हैं पेरेंट्स अपनी जगा सही हैं वो भी तो चाहते हैं कि उनके बेटी सेफ रहे अब अगर बेटी सेफ नहीं बाहर जाके उनने कुछ हो जाएगा तो पेरेंट्स तो डरती हैं तो यह होना चा की तुमारी बह consecutiva की बहान को गलत नजर से ना देख के तुम भी किसी की बहन को गलत नजर से मत की तुम יस्किते सीपनेड़ यहांके हिए मस्थ कह कि वो बहुत लेट लिया गया बर मुझे नहीं लगता है इससे जो रेप हो रहे हैं वो उस पे कोई अफेक्ट पड़ेगा क्योंकि इससे पहले भी एक केस हुआ था जिसमें किसी मुल्जिम को फांती हुई थी लेकिन उसके वावजूद इंडिया में हर 15 मिनिट में एक भी यही माना है कि पहले हमें लड़कों को रोकना चाहिए लड़कों को सिखाओ कि अगर लड़की ने मतलब उसके ड्रेसिंग सेंस से उसको जर्ज मत करो अगर उसने ऐसे कपड़े पहने तो तुम तो अपनी नजरे नीचे जुखा सकते हो ना लेकिन नहीं हम नॉमली कोई कुछ नहीं कहते हम उनके ड्रेसिंग सेंस अगर वो लेट जा रही है और लेट ऑफिस ते आरही है तो हम अपनी जज्जमेंस मना लेते हैं कुछ भी लेकिन बॉइस इतना मर्जी रात तक लेट डूमें लेकिन उन्हें कोई कुछ नहीं कहता तो बेसिकली हमारी इसनों किस तरीके देखते हूं जो सजा होई है ते इन फ्यूचर तुसी की इंपक्ट देखते हूं इसना मेरे को सच बूलो तो मेंको इंपक्ट कोई लगा नहीं कोई खास अगर चार लोगों को फासी मिल जाने से रेपस बंद हो जाते तो आइगेस यह स्टैप बहुत प आज कल केसे जा रहे हैं कि छोटी-छोटी बच्चीयों का रेप हो रहा है जब वो लोग सेफ नहीं हैं लोग बात करते हैं कपड़े की लोग बात करते हैं कास्ट की लोग बात करते हैं लड़िकियों के करेक्टर की बट मेरे इसाब से इन सब मुद्दों पे से हटके हमें उन मुद्दों की बात करनी चाहिए, हमारे जो हमारा constitution है या जो हमारी पारलेमेंट है इन्होंने क्या किया है हमारे लिए, इन्होंने कुछ भी नहीं किया, क्या rules बनाया है इन्होंने, ये लोग हमेशा लड़कियों, अगर लड़कियों को तुम्हें बचाना है तो मेरे जा साथ साल के बाद उन लोगों को सजा मिल रही है, उनके माबाप क्या असर पड़ा कुछ नी पड़ा, अगली बार में अब इसका तो ये डिसवांटेज और हो गया है कि लोग आएंगे ही नहीं आगे, आठ साल उन लोगों ने कोट के चकर काते हैं, क्या फायदा हुआ तो इसको प्रापर यूटिलाईज तो करो, मतलब प्रापर इंपलीमेंट तो करो, क्या फायदा सिरफ पेपरों में लिखके और वो कोट में कागस पड़े हैं, उस चीज का क्या फायदा, उस चीज को रियालिटी में लेके तो आओ, इंपलीमेंट तो करो, फंड आ गया, स्टेट के पास रखा है, किसी ऑफिसर के पास रखा है, वो वहीं रखा है, डेस्क में ही रखा है, तुम अपना यूज कर रहे हो जिस चीज के लिए तुम्हें फंड दिया गया है, उस पे यूज करो, सिक्योरिटी के लिए दिया गया है, उस पे यूज करो, सिक्योरिटी बढ़ाओ, सिक्योरिटी गार्ड बढ़ाओ, या फिर जैसे नाइट ड्यूटी पर जो गार्ड होते हैं, उन्हें बढ़ाओ, ठ इसास दिलाते हैं कि अगर आपके साथ कुछ बुरो हो रहा है आपके साथ को इसी दर्दनाक चीज हो रही है ना तो कैसा मैसूस होता है उस बंदे ने उस लिटकी के साथ रेप किया उस बंदे को इतना मतलब टॉर्चर किया जाता है ना कि वह बंदा खुद कहता है कि मुझे मार दो कभी उसकी उंगली काट देंगे कभी उसकी हाथ की उंगली कभी पैर की उंगली कभी आदा हाथ काट देंगे उस बंदे को दिखाओ की दर्द क्या होता है तब ही इंसान डरेगा कुछ गलत करने से Fauci से आजकर कोई नी डरता हमारे iba इंडिया में इतने लोग हैं लोग कहते हैं किया होगा अधाल-धाल फानसी होजेगी हम तो भजके निकल जेंगे हमारे इतने रिष्तेदार है यहалNet वह जान पीचान है यह वह जान पीचान है इस आजके टाइं पर कोई नी डरता बंदा एक बार सोचने से पहले भी डरे, अगर उसके मन में एक बार इतना सा भी थोट आ रहा है ना कि मैं ये गलत काम करूँ, तो उससे पहले ही बंदा उसकी रूह काम उठे कि भी नहीं, मेरको नहीं करना. अगर एक लड़की के साथ रेप हो गया है, तो उसके जो रेलेटिव्स हैं, जो नेबर्स हैं, वो उस लड़की को ही गलत समस्ते हैं, उस लड़की को ही इतना, मतलब क्रिटिसा ही इतना टॉर्चर कर देते हैं, कि वो लड़की जी नहीं पाती, जादा लड़की होती है, रेप किसे के बाद सोसाइट एटेम्ट्स कर लेती हैं, क्यों कर लेती हैं, क्यों कर लेती हैं, क्योंकि हमारी सोसाइटी ऐसी है, कि उन लटकी को यह बोल के चुप कर देते हैं कि तु लड़की है तु लड़की तुमने आगे जाना है मेरे को खुद बोली गही है लाइनस तुम्ने आगे जाना है तुम ऐसे इतना आगे आ नहीं बोल सकती हो, तो मेरे इसाब से चीजें बहुत roots से start करनी चाहिए, मतलब कि लोगों की सोच को लेके लेके अगर law बना देंगे क्या फायदा है, कोई फायदा ही नहीं है, law बना के वो implement नहीं होती हैं चीजें, और मेरे साब से लोगों को बिठा के वो सब चीजें बोल सकते हैं, और समझा भी सकते हैं, तो मेरे हसाब से नजरियाद चेंज करना चाहिए, हम सारा दिन लड़कियों के पीछे पड़े रहते हैं, अपने फ्रेम ऑफ माइंड या अपना फ्रेम ऑफ टार्गेट जो है, लड़कियों से अठाके लड़कों पे डालो, तो ये सब चीजें बंद होंगी जो मुख दोशी सी, उनननों फांसी दी सजा हो चुकी है पर अची नौजवान देनार गाल कारे हैं कि किसे नौ फांसी देनार ही देशते वेचे पुडियां कुडियां ने तियां ने उस रख्यत हो जानगी हैं, साथना कुछ नौजवान माजूद ने, पाजी की ना तोटा अम नेंदर संग नाई मेरा अम नेंदर तोटान लागदा है कि जिमिन नेर्विया केस देवेच चारे दोशी सी के फांसी दी सजा हो गई है, पूरे देश देश देवेच मांगो ठाई सी के जए लोगकां दे खलाफ मौत दी सजा होनी चाहिए हैं, पर तोटान लागदा है कि किसे बंदे नौ सिर्फ फांसी देन देनाल एक चीजा साथे समाज चो खतम हो जणगी हैं, देखो ये सरकार दा बहुत चंगा कदम हैं उननों फांसी देना, इस नाल लोगकां दे विच जड़े एदा दे गल्त अंसर ने, उनना विच डर्दा महौल पैदा होएगा, एज गल्त का मकर्मतों, लेक लेकिन सरकार नो को यादा देना, और तन बचान दी मतलब सुरक खास चंगे मतलब परवांद होने चाहिए पोलिस नहीं चाहिए इए, जड़ी सिर्फ और तन दी सुरक ख्या ली काम करें, तो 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 उसी दस्टों के तो नों के में लाग रहा है कि जो फांसी दी सजा इन केस हो या ते आट साल बाद उन्ना सजा मिलिया बहुत लांग टाइम है वोदे बिच्च वी किने रहे हैं पिछे हो के अट यह ते बदिया काल लें कि इन फांसी में दे रहे हैं हो ते उनने फैक्ट पावगा नौजवान पेडी दे भी उनन डर पाहोगा न महलोग गडर ते कुछ परसाइंट काट भी सागदें पर सरकार नो वी दे ले कोशे प्रवंद कारने चाहें दे वक्करे उनने फ्यांग कि पहला दे मुकाबले कुडियां दी स्क्योर्टी दी गाल गार दे को कि यह चीजास साधे समाज दे पेला तो हूं दिया आरही है ने पर थो अप अपने स्कूल कालेज भी खोल देते ने अपने अपने एजुकेशन वदी है पर एजुकेशन दे वदन नाल भी ना क्राहिम पिछ कमी नहीं आई इसलिए पताने की साथे सोच बिछ कमी होगी या मोजबना दी सोचन शक्ती सेंड शक्ती काटगी और और तां ते अपर दिन प कारां दास भी परसेंट यूज करके उनों ते अधर त्यानी दे रही हैं तां करके ना मतलब यूथ गल्त पासे गाइड हो रहे हैं ते अपराद बाद रही है और तो साथी साथी साइटी दे एक वड़ा रोल होंदा है ती यहां दी स्रक्ख्यानों लाए के तुसीं जमें चाहिए था तुसी स्माइट विच साथी जम्मारी होंदिया कैसी इजजट करना सखाई है चाहिए जानू लाग दाए कि साथे समाइटे मुझे नू एक और गाल सखाई जान दी यहां तो आगले वी जिम्हें सी पैना के हैंदे हुड़ा के औरत नू पहर दी जुद्धि क कर दो तिए वक्री काल लाए कि अग्वाइन बच्चा नहीं साओंज़िदा ते अपने करना चाहिए जो अपने कारदा महल होंदा है बच्या वही समाज कर दा दा ओधियां उद्धा इस तरी के विद्धकार नहीं है। कि आपनों अपने चाहे मुंदाय चाहे कुडी है उन्हों इक दूजय दे प्रती मतलबी सेहन शीलता ते इक दूजय दी इज़त करनी सख़ए दिया मुंदे आनुखास करके कुडीयां दी इज़त करनी ते उननल चंगा भी वहार करना किसे बहार जिनों पर कुडी आपरी जो निर्भया के सजा सुनाई गई है मोलस्मानों बेशा को सदेविच देरी होई है पर इसनल कितना के समाज देविच थोड़ा बहुता डार अजय अंसान दे मान देविच जरूर बैठेगा जो मान देविच मारी पावना राख देने ते इस तरीके दे कार्यानों अंजाम देन देली जिनन देमान देविच किसे वितरां दी कोई इच्छा सक्टी जड़ी सी उपन प्रई सी फिलाल एक शोड़े ब्रेक लिए रुकांगे पंजाब बोल्दा लगाता जारी रहेगा पंजाब ब्रेक बाद पंजाब बोल्दा इतोड़ा सवागता है जी घलसी कार कि साथे समाइब देवें चीज जान ख़तम हो जान गया साठी ना कुछ नवाजवान माजूद ने की ना मतला तुछार निर्भया केसे लिए चारां दोश्यानु फांसी दी सजा होगी तो उनुकी लागडा है कि इस फांसी तो बाद साथे समाइब देवें कोई सुधार जोटे बच्चे आपके वड़े कोई साल दो साल बच्चे दावी रेप हो रही जसे सरकार कुछ भी नहीं कर रही जस फांसी देटी वर बट दस साल बाद इती जाके निज लेट इती फांसी उस ट्री देख देख दिया बाद शहरा मुलका दुबई देख लो कोई बंदा चो बच्चे आदे किनी गल्त गाला लोकानों करने चाहिए कोई जसों के असी कुडियानाल भी गाल की ते कुडियाना के हमेशा कुडियानों जिम्वार तहरा देता जान दाए कि समाज दे विच प्पड़े पैनन तो लाएके देर रात तक रुकन तक नूला के कुडियानों लागू नहीं बुड़े आएक शराव के बुरा होनता बड़ तक रिपन चारा कुडियान था भी कसूरा के कुडियान चाहरा जारा थे जारा तेज हम लोकी कि दा बोलिये मुंदे नहीं जारा तेज नहीं हो शराव गयरा स्मोकिंग गल संगत वे चोचका सब कुछ इस लागू आरे हैं एक गला गूवर्मेंट को स्टेप चुकेने चाहिए यान कि राती कुछ प्रॉपर कोई चीज होने चाहिए कि पूलिस वस्ते कि यो चेक करन एक पर कोई स्टेपने चाहिए चाहिए नहीं बहुत लेड दिती गई है जीदे करके पहली गलता इन्ने साला चाहिए वैसे रूब बहुत रेप हो चुके ने ते आपा रिसेंटली देख्या उनने रिसेंटली वी एथे चितकारच वी बड़े सीन होया सिगा कोडी दा रेप करके उन गल लेया कि जद किसे दा रेप होंदा ना मोसली जे किसे कॉलेज दिगा लेग रिया था ते ओना चुपांट कर दे कि अपार लुक आ लिया था कि सद्धा नाम ना खराब हो ते बेसिकली अपा देखे जावे रेपता हो रहे हैं एक अधे लुक जांदे ने अधे बाहर आ जांदे ने ते जड़े बाहर आंदे ने ओना ते मेरे ख्यालना उसे टाइम एक्शन लेना चीए उजड़े चारी बंदे से उन्हां नों उन्हांदार इंकाउंटर कर देता गया पर उधे भी स्वाल उठे कि तुसी पूरी अदाल्ती पर करेया तो भिना किसी नों इस तरीके महार नों भी गल्त है पूरा जड़ा कनूनी परसाइस है और फॉलो होना चाहिए अधे अपा करनून दे साब ना चाल देता है शयद बहुत टैम लाग जनाना अनुों फांसी दे लिए जित्ते अंकाउंटर कीता है तो न कोंटर भी सही है कि ताकि उन्हांनों उसे तैम उन्हा दी सजा मिल गी ताकि उते हुन मेरे ख्याल ना है थोड़े तैम लिए धाफ फोड़े ल सब्सक्राइब करें कि अपने देश देले कोई चाज़दी चीज करिए सबस्क्राइब करें कि अपने डीजने आपनों मुंड़ियां रखना ते ओधे लिए आपनों सेकुरिटी करने बेने ते ओधे ली आपनों रूल्स बनाने बेने पाई तो अधे अधे नाम है सब्सक्राइब करें लेकिन गुवर्मेंट ने कुछ किता थे इंपक्ट जरूर पड़ूगा लेकिन थोड़ा लेट पढ़ूगा लेकिन पड़ेगा जरूर कि इंपक्ट लादे तो ने रेप होना मलें एक बंदे दिलिचे डरता आओ गया अरकलो मैं अगलता काम गार रहे भी गलो मिनू भी फांसी हो सागधिया मेर ने नूस पैसिल दसने जन्दे एपन्दे मेंटली मिनू लागधा बिमार हुंदे एस सोसाइटी ज़ा पार्ट नह दिया है अधे रिष्टेदार दि फैमली दिया जड़े आस्परोस चुरहें दे ब्लेम करते बीकुडिया शोड्रस वां दिया ते मतलब एक कार दिया ते मनुन कहना चाना जाए एक पंचा साल दी कुडी दा विरे पुर है पंजाए साल दी अंटी दा विरे पुर हो जो करते हैं तो सारी कुडिया दी उनना इस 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 प्रक्राइब करनी है ते हर कुडी जे एद्दा करूगी ता फिर मेनु लागदा भी रेप नहीं होंगा तो तो दोडन दे लोकी बहुत जारे अपने हैं सजेशन से उते हैं जड़े रूल रेवलिशन नो तोड़न दे मामल अट नहीं प्रक्रिया जडिए यह बहुत लंबी है तो जड़ा बंदा नहीं लड़न विक्तम है वे उसनों बहुत इंतजार करना पिंदा थक जंदा रादव थे पूसे नहीं धी परक्रिया यह ब्लेम निणा सकते मेनता पछली गले वी रेप हो यह क्यों है तो एनि रिय भी मैं एक इंटेंशन ना रखे एक रेप हों दाई क्यों एससी बन्द हो सकती है बलातकार यह चेड़चार देंडे मामले ने उससे समाइदे विच बंध हो सकतें इसलिए पानु की करना है ना फ़ूद मुंद्धे पूच साके भी दूरा दस बजे की करना जारा है तो फ़र्क पड़ूगा ते जड़े पॉलिटीशन से उन्हीं नो मैंनू लागता है पूल साथे बुद्धायत देनी चाहिए ते जी कुड़ी एक कंप्रेट कर दिया मैंनू इस मुंड़ने छेड़ा है मेरा मुंड़ा पिछा कर दा है मैंनू कुछ भी नहीं किता है सोचल लाइटिंग साड़ी ते मैंनू स्टॉक की किता है ते ओस टाइम पोलिस एक्शन नहीं लें दी ते जद बलातकार हो जन्दा रेप हो जद पोलिस एक्शन चेंदे ते गल्ती किते ना किते पॉलस दिया है अपका कॉंस्टिटूशन नहीं ब्लेम नहीं कर सकते है क्यों कॉंस्टिटूशन तो अनू इतने साला दक जद देश चला के अधर तक लिया है वो अग्गे भी लाएके जाओगा ते थैंक्यू सौमच बहुता अन्वा साड़ना गालबात कान लई सोईसान कुछ नौचवान जना दा मनना है के कनून देवेच तब्दीलियां होनियां भी जरूरी ने उसनों सक्त करना भी जरूरी है पर जितो तक कुडियां दी सरक्ख्या दा मामला है ता इस देवेच समाज दी पूमका भी अहम है कानून देवेच सक्त कानून देवेच सरकारां दी पूमका भी जरूरी है ते हर केसे नो आप देवेच तब्दीलियां लिएँ पैगी जे करा सी ये चीज चोंदियां कि साड़े समाज देवेच खत्मों भी तो फिलाल आज दे पंजाब बोलता देवेच एनाई त जरूरी है तो देवेच देवेच सक्त करारां देवेच